महाराष्ट्र में मिली सफलता के बाद शिवसेना ने अब RAJASTHAN में भी अपना विस्तार करना शुरू कर दिया है। शिवसेना की अजमेर इकाई की ओर से आज सदस्यता अभियान की शुरुआत की गई। अभियान के पहले दिन शिवसेना ने कामगार सेना के सदस्यों को शिवसेना की सदस्यता दी। शिवसेना इकाई के जिला प्रमुख चंद्रशेखर चौहान के अनुसार शिवसेना का यह सदस्यता अभियान आगामी कुछ दिनों तक अजमेर में जारी रहेगा और बाद में शिवसेना अजमेर के स्थानीय मुद्दों को लेकर संघर्ष करेगी।
जी सर।
हाँ जो शिवसेना का आज
सदस्यता अभियान के तहत शिवसेना अजमेर की इकाई का पहला प्रथम नियुक्ति पत्र कामगार सेना के जिला अध्यक्ष श्री हरिप्रसाद जी लखन को नियुक्त किया गया है और मंगल कामनाएं हैं कि कामगार सेना मतलब कि जो भी काम के प्रति या मजदूर लोग होते हैं उनकी ये आगे भविष्य में सब देख रेख करते हैं।
क्या जरूरत पड़ी कि सदस्यता अभियान शुरू करना पड़ा?
सदस्यता अभियान जरूरत करने के लिए जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम अजमेर के निवासी हैं और अजमेर में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ पिछड़ापन रह रहा है। हमने जो उम्मीद की थी दूसरी चीज़ों से, दूसरी उन चीज़ों से, तो वो पूरी नहीं हो पा रही है। तो एक हम पूरी टीम बना के, कंप्लीट टीम बना के उसको नए तरीके से जो हम अजमेर में पिछड़ चुके हैं, क्योंकि एक उदाहरण सीधे तौर पे इतना दूंगा कि जयपुर और अजमेर में आज पिछले पचास साल का अंतर आ चुका है वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर में या वहाँ की सोच में और हमारे अजमेर की सोच में। तो एक टीम के तहत जो पहली नियुक्ति है कामगार सेना की, क्योंकि भवन निर्माण का जो कार्य होता है वो कामगार सेना के थ्रू ही होता है, वहाँ से हम शुरुआत करेंगे नींव से और उसके ऊपर आसमान की तरफ बढ़ेंगे।